मेरे प्रियस नहीं जन, आज से एक साल पहले भारतिय लोकतंत्र के इतिहास में एक नया स्वर्निम अध्याय जुड़ा, देश में दसकों बाद पूर्ण बहुमत की किसी सरकार को लगातार दूसरी बार जनताने जिम्मेदारी सौपी थी। इस अध्याय को रचने में आपकी बहुत बड़ी भूमी का रही है, ऐसे मैं आज का यह दिन मेरे लिए अवसर है आपको नमन करने का, भारत और भारतिय लोकतंत्र के प्रति आपकी इस निष्ठा को प्रणाम करने का, यदि सामान्य स्थिती होती ही, तो मुझे आपके बीच आकर आपके दर्शन का सोभागी मिलता। लेकिन वैश्वीक महमारी कोरोना की वज़े से जो परिस्थितियां बनी हैं, उन परिस्थितियों में इस पत्र के द्वारा आपके चरणों में प्रणाम करने और आपका आशिर्वार लेने आया हूँ। बीते वर्ष में आपके सुभाशिष और आपके सक्रिय सहयोग ने मुझे निरन तर एक नई उर्जा, नई प्रेरणा दी है। इस दोरान आपने लोक तंत्र की जिस सामोईक शक्त के दर्शन कराए, वह आज पूरे विश्व के लिए एक मिसाल बन चुकी है। छे साल पहले वर्ष 2014 में आपने देश की जनता ने देश में एक बड़े परिवर्तन के लिए बोट किया था। देश की नीती और रीती बदलने के लिए बोट किया था। उन पांच वर्षों में देश ने व्यवस्ताओं को जड़ता और प्रस्टाचार के दलदल से बहार निकलते हुए देखा है। उन पांच वर्षों में देश ने अंतियोदय की भावना के साथ गरीबों का जीवन आसान बनाने के लिए गवर्णनेंस को परिवर्तित होते देखा है। उस कारकाल में जहां विश्व में भारत की आन बान शान बढ़ी वहीं हमारे गरीबों के बैंक खाते खोल कर उन्हें मुप्त गैस कनेक्शन देकर मुप्त बिजरी कनेक्शन देकर साउचालाय बनवा कर घर बनवा कर गरीब की गरीमा भी बढ़ाई। उस कारकाल में जहां सर्जिकल स्ट्राइक हुई एर स्ट्राइक हुई वहीं हमने वन रैंक वन पैंशन वन नेशन वन टैक्स जीएश्टी किसानों की MSP की बर्सों पुरानी मागों को भी पूरा करने का काम किया। वह कारकाल देश की अनेकों आवशक्ताओं की पूर्ती के लिए समर्फित रहा। वर्थ 2019 में पिछले वर्ष आपका आशिरवात देश की जनता का आशिरवात देश के बड़े सपनों के लिए था। आशा आखांग्शाओं की पूर्ती के लिए था। और इस एक साल में लिए गए सारे फैसले इनी बड़े सपनों की उडान है। आज जन जन से जुड़ी जन मन की जन शक्ति राष्ट शक्ति की चेतना को प्रज्वलित कर रही है। गत एक वर्ष में देश ने सतत नए स्वपन देखे नए संकल्प लिए और इन संकल्पों को सिद्ध करने के लिए निरंतर निर्णे लेकर कदम भी बढ़ाएं। भारत की इस एतिहासी यात्रा में देश के हर कोने से हर समाज, हर वर्ग और हर व्यक्ति ने बख खुबी अपना दाईत्व निभाया है। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास इस मंत्र को लेकर आज देश सामाजिक हो या आर्थिक, वैस्विक हो या आंत्रिक, हर दिशा में आगे बढ़ रहा है। प्रियस नेहिजन, बिते एक वर्ष में कुछ महत्वपूर नेणय जादा चर्चा में रहे। और इस वजह से इन उपलब्धियों का स्मृतिबे रहना भी स्वाभावीक है। राष्ट्रि एकता अखंडता के लिए आर्टिकल 370 की बात हो, सदियो पुराने संगर्ष के सुखत परणाम राम मंदिन निर्मान की बात हो, आधुनिक समाज ववस्ता में रुकावट बना ट्रिपल तलाक हो या फिर भारत की करुणा का प्रतीक नागरिकता संसोधन कानून हो, ये सारी उपलदिया आप सभी को स्मरण है।